B A third year home science students and M A M S C food and nutrition students. आज जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है I C M R recommended dietary intake for adult man, adult women, pregnant women and lactating mothers. Lactating mother के दो फेज़ हैं, zero to six month and seven to twelve months. ये आर डी ए है 2020 का। मैंने इसके पिछले क्लासेस में आपको 2010 का आर डी ए समझाया था। अब वो 2020 का आर डी ए आ चुका है पब्लिश होके, इसलिए और उसमें बहुत सारे चेंजेस हैं, तो स्टूडेंट्स आपको समझना ज़रूरी है। चैप्टर बहुत बड़ा है और इसके पिछले क्लास में मैंने एडोलसेंट गर्ल्स के या एडोलसेंट्स के रिक्वायरमेंट के बारे में बात की थी। आज हम लोग एडल्ट्स की बात कर रहे हैं। देखिए इसमें बहुत सारे कॉलम दिख रहे हैं और बहुत छोटे-छोटे कॉलम हैं क्योंकि डाटा बहुत ज़्यादा है। तो आप जब पढ़ोगे तो थोड़ा जूम कर लेना है और उसे अच्छे से समझो। मेरी आवाज़ को आप समझिए मैं क्या बताना चाहती हूँ और उसके हिसाब से आप एक-एक डाटा को समझ के याद कीजिएगा। <clears throat> इधर फर्स्ट कॉलम है एज ग्रुप का। एज ग्रुप मतलब मैन, हम लोग एडल्ट्स की बात कर रहे हैं तो मैन दो तरह के हैं। अब कैटेगरीज मतलब अकॉर्डिंग टू वर्क, जैसे मैं आपको पहले भी समझा चुकी हूँ, सेडेंट्री वर्कर, मॉडरेट वर्कर और हैवी वर्कर। बॉडी वेट है 65 केजी। मैन की यहाँ दो कैटेगरी इस आरडीए में बताई गई हैं। अकॉर्डिंग टू वेट मैन की रिक्वायरमेंट फ़र्क होती है और जैसे 65 केजी मैन के वेट है, दूसरा जो कैटेगरी बता रहे हैं उसमें सेडेंट्री, मॉडरेट, हैवी और उनका बॉडी वेट एवरेज है 55 केजी। तो जिन मेल का, जिन एडल्ट मैन का बॉडी वेट 65 केजी होता है, उन्हें प्रतिदिन जो सेडेंट्री वर्कर हैं 2110 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है और मॉडरेट वर्कर को 2710 और जो हैवी वर्कर हैं उन्हें 1000 थोड़ी सी मिस्टेक लग रही है, मैं आपको देख के बताऊंगी, यहाँ पे गड़बड़ी लग रही है। आ, जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो तो ज़्यादा होनी चाहिए। मेरे ख्याल से ये थर्टी फोर हंड्रेड सेवेंटी होगा हैवी मेल्स का, लिखने में कुछ गलती हो गई है। Three thousand four hundred seventy, three thousand four hundred seventy. समझ में आ गया आपको? जैसे जैसे वर्क कम है तो सेडेंट्री वर्कर के लिए two thousand one hundred ten, moderate worker two thousand seven hundred ten और heavy worker three thousand four hundred seventy. Fat, fat भी अकॉर्डिंग टू वर्क वेरी कर रहा है। सेडेंट्री वर्कर के लिए ट्वेंटी फाइव, मॉडरेट वर्कर के लिए थर्टी एंड हैवी वर्कर के लिए फोर्टी। प्रोटीन, तीनों तरह की कैटेगरी के मैन को forty two point nine gram protein लेना चाहिए, जबकि हम इंडियंस की रिक्वायरमेंट वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट होती है, लेकिन चूँकि आजकल हम लोगों की बॉडी में प्रोटीन ज़्यादा हो जा रहा है तो ये एडल्ट एज में यूरिक एसिड बढ़ने की समस्याएं दिखाई दे रही हैं। हम्म, जिसको ध्यान में रखते हुए I C M R two thousand twenty का जो आर डी ए है उसमें प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को कम किया गया है, forty two point nine gram प्रतिदिन। कार्बोहाइड्रेट सौ ग्राम, जो कि टू थाउजेंड टेन के आर डी ए में बिल्कुल नहीं बताया गया था। सौ ग्राम प्रतिदिन कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। हम लोग अपनी डाइट को अगर गौर करें तो हम प्रतिदिन हम सब एडल्ट्स तीन सौ से चार सौ ग्राम कार्बोहाइड्रेट पूरे दिन में खा जाते हैं। यही कारण है कि आज ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ रहा है और ninety percent adult population diabetic होती जा रही है। तो हमें प्रतिदिन केवल सौ ग्राम कार्बोहाइड्रेट ही कंज्यूम करना चाहिए। एडल्ट एज में कैल्शियम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि बोन्स में से कैल्शियम निकलने लग जाता है, तो एट हंड्रेड मिलीग्राम प्रतिदिन कैल्शियम की आवश्यकता एडल्ट्स को होती है। मैग्नीशियम थ्री हंड्रेड ट्वेंटी मिलीग्राम मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है। मैन को केवल ग्यारह मिलीग्राम आयरन की आवश्यकता होती है। जिंक फोर्टीन पॉइंट ज़ीरो Iodine 95 mg, thiamine यानी B one one point two milligram, 1.5 milligram and 1.9 milligram. According to work होता है, सेडेंट्री वर्कर, मॉडरेट वर्कर और हैवी वर्कर्स के लिए। इसी तरह राइबोफ्लेविन, जितने भी बी कॉम्प्लेक्स विटामिन होते हैं वो सब अकॉर्डिंग टू वर्क उनकी आवश्यकता होती है। 1.6, 2.1, 2.7। Niacin 12 milligram, 15 milligram and 19 milligram. Vitamin B six 1.6 milligram, 2.1 milligram, 2.6 milligram and folate 250 mg, ये म्यूजी में लिखा गया है फॉलेट। विटामिन बी ट्वेल्व जो कि साइनोकोबालामिन है, 2 मिली म्यूजी पर डे एक एडल्ट मैन को दी मिलना चाहिए। विटामिन सी बहुत अत्यंत आवश्यक है, जितने ग्राम उनका वेट है उतने ग्राम ही उन्हें विटामिन सी प्रतिदिन लेना चाहिए। इसीलिए उन्हें अपने आहार में प्रतिदिन खट्टे खाद्य पदार्थों, खट्टे फल और सब्जियां जैसे एक नींबू का रस का सेवन अत्यंत आवश्यक है और जितने भी खट्टे फल हैं, संतरा, मौसमी, इनका प्रयोग बढ़ा देना चाहिए। विटामिन ए जो कि इंटरनेशनल यूनिट में है, ये रेटिनॉल और बीटा कैरोटीन दोनों ही फॉर्म में इन्हें केवल 460 म्यूजी पर डे लेना चाहिए। और विटामिन डी, चूँकि कैल्शियम भी 800 मिलीग्राम कैल्शियम, तो विटामिन डी 400 इंटरनेशनल यूनिट अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि विटामिन डी की उपस्थिति में ये इतना कैल्शियम पूरी तरह से बॉडी में एब्जॉर्ब हो सकता है। तो ये मैंने आपको एडल्ट मैन की पहली कैटेगरी जिनका वज़न एवरेज बॉडी वेट 65 केजी है। दूसरे जो मेल हैं, जो एडल्ट मैन हैं, उनका वज़न सिक्स फिफ्टी फाइव के जी है। सेडेंट्री वर्कर, मॉडरेट वर्कर और हैवी वर्कर जो फिफ्टी फाइव के जी के हैं, उन्हें प्रतिदिन सेडेंट्री वर्कर को केवल 1660 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है। मॉडरेट को 2130 और जो हैवी वर्कर है उन्हें 2720। फैट इसी तरह visual fat 20 gram, 25 gram and 30 gram. Protein इन्हें भी बहुत कम चाहिए, 36.3 ग्राम्स। कार्बोहाइड्रेट 100 ग्राम, Calcium 800 milligram, magnesium twenty two hundred seventy milligram, iron 15 milligram और zinc 11 milligram, iodine 95 milligram और बी कॉम्प्लेक्स हैं B one one point one, one point four and one point eight milligram, riboflavin 1.6, one two point zero and two point six milligram, niacin 9, 12 and 15 milligram, vitamin B six one point six, one point six and two point one, folate one eighty mg. दो जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व दो म्यूजी की ही आवश्यकता इनको भी होती है। चूँकि इनका वज़न बॉडी वेट केवल 55 के जी है तो इन्हें 55 ग्राम विटामिन सी प्रतिदिन लेना चाहिए। Vitamin A three hundred ninety mg per day और विटामिन डी 400 इंटरनेशनल यूनिट। तो स्टूडेंट्स, आपको एडल्ट मैन के बारे में समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं एडल्ट वुमेन की। एडल्ट वुमेन का की जो कैटेगरी है वो स्पेशल एडल्ट वुमेन की जो कंडीशंस होती हैं, पहला प्रेगनेंसी और दूसरा लैक्टेशन होता है। तो ये इसके डाटास को मैं और अच्छी तरह आपको नेक्स्ट क्लास में समझाऊंगी। तो आज आप केवल एडल्ट मैन को खूब अच्छी तरह से समझिए और उनके डाटास को याद कर लीजिए। ऑफलाइन क्लास में निश्चित रूप से आपका क्लास टेस्ट लिया जाएगा, इसलिए आपको ये सारे फिगर्स अच्छी तरह याद होने चाहिए। यदि कोई भी स्टूडेंट अपनी कोई क्वेरी रखता हो तो चैट बॉक्स में क्वेश्चन डाल सकते हैं या फिर मुझे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.